तो थर्ड क्वेश्चन है d y d x, d y d x plus y equal to one. अच्छा, इस साइड में जो लिखा रहता है वो वही डोमेन का चक्कर होता है ना कि वाई ये नहीं हो सकता ऐसे। अब इसको कैसे किया जाए, यहाँ थोड़ी कंफ्यूजन भी हो गई कि यार ये वन का क्या करें। तो अगर इसमें एक काम कर लें, इसको क्या मैं one upon, uh, one minus y लिख सकता हूँ? आप कहोगे हाँ लिख सकते हैं, क्या दिक्कत है। तो ये देखो ये वाई का टर्म हो गया और ये एक्स का है, और ये मैंने बोल रखा है dy हमेशा न्यूमरेटर में रहेगा, तो इसको नीचे आना पड़ेगा और इसको इधर जाना पड़ेगा। तो ये बन गया dy upon one minus y और ये dx। तो वेरिएबल सेपरेट हो गया, इंटीग्रेट कर लो। तो one upon variable, one upon x क्या होता है, लॉग एक्स, तो ये बन जाएगा लॉग मॉड में वन माइनस वाई। लेकिन यहाँ पे y का कोफिशिएंट निगेटिव यानी माइनस वन है, तो क्या हमें माइनस वन से डिवाइड करना पड़ेगा? क्या आपको इतनी इंटीग्रेशन अच्छे से आती है कि जब भी हम कोई फॉर्मूला लगा देते हैं तो हम फिर कोफिशिएंट देखते हैं, और वन का इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स, और एक प्लस सी लगा दो, तो माइनस को इधर कर दो, तो माइनस लॉग मॉड में one minus y equal to x plus c. अब ये देखो हमारा सिंप्लीफाई हो गया, ये आंसर आ गया, लेकिन आपको पता है लॉग है, लॉग फर्दर सिंप्लीफाई हो सकता है, ये बुक में आंसर नहीं दिया होगा, और बुक में तो देखो लॉग में आंसर ही नहीं दे रखा है। और इसका आंसर मैच करवाना, अगर आपने ढंग से कैलकुलेशन नहीं करी, लॉग की प्रॉपर्टी नहीं सीखी, नहीं कर पाओगे मैच, आपका तो ये आएगा आंसर। अब सर आपका सर नंबर कटेंगे, देखो ऑब्जेक्टिव हुआ, ऑप्शन में ही नहीं हो तो क्या कर लोगे तुम। सब्जेक्टिव में हो सकता है टीचर हाफ नंबर काट सकता है मैक्सिमम, क्योंकि सिंप्लीफाई आपने और क्यों नहीं करा, ये रीजन से, तो हमें वो आना चाहिए, ठीक है। लॉग की प्रॉपर्टी अब कैसे सिंप्लीफाई करें, देखो अब यहां पे क्या होगा, एक लॉग की प्रॉपर्टी है, मैं लिख देता हूं, आपने पहले भी यूज हुई होगी, लॉग ए बी, अगर बेस ए है और बी है और राइट साइड में एक्स है, और मैं चाहता हूं कि ये लॉग मैं आंसर में ना दूं, मैं चाहता हूं लॉग मुझे आंसर में नहीं देना है, तो रूल ये कहता है जो ये बेस है, बेस की पावर राइट हैंड साइड यानी ए की पावर एक्स जो है वो बी के बराबर होता है, यानी ये आउटकम होता है। ये लॉग का बेसिक फंडामेंटल है, ठीक है। अब इसको कैसे अप्लाई करें, अच्छा यहां पे बेस कुछ नहीं तो हम ई होता है हमारा बेस, वो लिखते नहीं है वो एक अलग बात है, ई होता है बेस, ठीक है। अब ये माइनस प्रॉब्लम कर रहा है, अगर मुझे इस प्रॉपर्टी को लगाना भी है तो ये माइनस प्रॉब्लम कर रहा है, तो माइनस को हटाने का रूल आपको याद होगा, बताता हूं, याद करवाता हूं। लॉग क्या ये वाला जो नंबर है वो रेसिप्रोकल हो जाता है, यानी one upon minus one minus y हो जाएगा एक्स प्लस सी।
याद आया कुछ? अगर लॉग का माइनस हटाना है तो ये नंबर रेसिप्रोकल। तो क्या अब हम ये वाली प्रॉपर्टी लगा सकते हैं? लॉग है, बेस है, यहाँ कोई फंक्शन है और राइट हैंड साइड है। तो रूल क्या कहता है? बेस की पावर राइट हैंड साइड, तो बेस यहाँ पे ई है, तो ई की पावर x प्लस सी किसके बराबर? इस आउटकम के बराबर, यानी कि one upon one minus y, जैसे ये b है तो b के बराबर, ठीक है, ये आ गया। अभी भी हमारा आंसर, अच्छा पेपर में अभी थोड़ा और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा ना इसको, क्योंकि अभी आपका आंसर बुक के अकॉर्डिंग तो मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, तो और मैच कैसे करवाएँ? देखो इसमें एक मैंने कहा ना नेक्स्ट लेवल कैलकुलेशन है, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर लाना है तो थोड़ी मेहनत आपको करनी होगी। हाँ, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि आपको वही आंसर लिखना है, ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ आंसर क्या क्या लिख सकते हो सब्जेक्टिव क्वेश्चन में, ऑब्जेक्टिव में तो जो दे रखा होगा उसी के हिसाब से देखो करना होगा। सब्जेक्टिव में क्या लिख सकते हो, आपको कोशिश करना है कि अपना answer y equal to x के फॉर्म में लिख पाओ, अगर पॉसिबल है तो। तो देखते हैं, सबसे पहले तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको इधर करो, इसको नीचे करो, क्योंकि y निकालना है, तो one minus y equal to one upon e की पावर x प्लस सी हो जाएगा, ठीक है। और इसको वन को इधर कर दो, इसको इधर कर दो, या इसको कर दो e की power minus x minus c, मतलब ऊपर गया तो पावर नेगेटिव होती है, वन माइनस वाई। अब y को इधर करो, इसको इधर करो, तो y is equal to क्या आ जाएगा, वन माइनस ई की power minus x into minus c, इतना आ गया। आप अपना आंसर यहां पे छोड़ सकते हो क्योंकि आपने y इक्वल टू एक्स के फॉर्मेट में आंसर दे दिया है, लेकिन बुक में ये आंसर नहीं दे रखा, और ऐसा हो सकता है कि आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसमें ये ऑप्शन ही ना हो, तो आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन में तो यहाँ पे फुल मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि आपने देखा होगा इंटीशन में भी मैंने बहुत बार बोला कि आप इधर छोड़ दोगे तब भी फुल मार्क्स मिलते हैं, लेकिन वो तो बुक के हिसाब से थोड़ा मैच करवा दे रहा हूँ। सेम चीज मैं यहाँ कर रहा हूँ कि मुझे बुक का आंसर बिल्कुल मैच करवाना है कि भाई वही लाना है, तो कैसे लाऊं। तो y is equal to one minus, क्या मैं इसको e की power minus x into e की पावर माइनस सी लिख सकता हूं, क्योंकि बेस सेम है, पावर ऐड होगी, आपको आंसर लिख सकते हैं। तो y इक्वल टू वन, इधर अगर मैं प्लस लगा लूं, e की पावर माइनस एक्स है और ये माइनस इसको दे दूं, तो आप बताओ कोई दिक्कत तो नहीं है, ऐसा कर सकते हैं। E की पावर माइनस सी पूरा एक कांस्टेंट टर्म है और माइनस का मल्टीप्लाई भी करोगे तो एक कांस्टेंट टर्म आएगा, और उस कांस्टेंट टर्म को बुक में कैपिटल ए मान लिया गया है। तो फाइनल आंसर बुक में दे रखा है वन प्लस ए ई की पावर माइनस एक्स, मैंने मैच करवा दिया। और ऐसा हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये आंसर दे रखा है, तो इस टाइप की कैलकुलेशन करनी हमें आनी चाहिए, समझ रहे हो, इस टाइप की कैलकुलेशन करनी आपको आनी चाहिए कि ये प्लस का ए कैसे लिखा, कैपिटल ए। अच्छा पेपर में ये जरूरी नहीं है कि तुम ये कैपिटल ए या कैपिटल बी लिखो, सी लिखो, जो तुम्हारी मर्जी हो। तुम चाहो तो इसी को कैपिटल सी फिर से लिख सकते हो और बुक में आंसर सी के फॉर्मेट में दिया होगा, समझ रहे हो? तो ये चीज हो सकती है। तो आपको सिर्फ इतना समझना है कि यहां पे कैपिटल ए लिख लो, बी लिख लो, सी लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तुम्हें जैसा समझ में आए वैसे कर लो। बुक में कैपिटल ए दे रखा था इसलिए मैंने कैपिटल ए लिख लिया। अब आप कहोगे सर यहां पे तो माइनस को अंदर कर दिया, मैं अगर माइनस ही बाहर रहने देता और इसको कैपिटल ए ले लेता या सी ले लेता, बिल्कुल कर सकते हो। मैंने कहा ना ये तो मैंने बुक के अकॉर्डिंग प्लस बना लिया, अंदर कर दिया, आपकी मर्जी है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में चाहो तो माइनस को रहने दो, इसको कैपिटल सी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको कैपिटल ए लिख दो, फुल मार्क्स मिलेंगे। और ऑब्जेक्टिव में जो है उसी हिसाब से करना होता है। तो I hope आपको सीखना इसलिए क्योंकि मैंने हमेशा बोलता हूँ, डायलॉग याद हो गया वो मेरा कि पेपर में तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, ऊपर से आजकल कॉम्पिटेटिव एग्जाम तो आपको पता ही ऑब्जेक्टिव ही होगा, तो सीखना जरूरी है। वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको इस टाइप की कैलकुलेशन समझ में आई कि यार नेक्स्ट लेवल है भाई, बढ़िया मजा आ गया, आपने पूरी कैलकुलेशन सीख ली है, ठीक है। चलो।